बाई सबसे महेंगा मंडी के अंदर अजमेर के अंदर का सबसे महेंगा बक्रा बताओ कैसे क्या मंदर रहेगा इंशाला बक्रा मंडी का इंशाला वह आप लोग को लेके जलेंगा स्कूटी को हमने यहां पर पार्क कर दिया है सबसे बड़ा जो एक्सपोर्ट अजमेर से होता है बक्रों का और वन अफ दा बिगेस्ट सबसे बड़ा सोलो बक्रे देखने भी मैं खुछ जा रहा हूं अके लिए मॉसार कि हमारे भावे माशार्लाहि ऑले करने यह और व क्यायम उद्धार अपर मॉहम्मद चिति प्लौग भारी बहल रही पक्रें यहें तो माशालला कौन सी नसल है यह मतलब ऐसा लग रहा है कि आगे बढ़ता जा रहा हूं और बख्रों की जो हाइट है चोड़ाई है सब बढ़ती जा रही है तो मैंने अमेशा नोटिस किया जब जब बारिश का टाइम हो जाता है रेट अपने आप 4-5,000 रुपे कम से कम गिर जात सब्सक्राइब करें देखना और भी मेरे काफी सारे और अलग अलग वीडियो जालता तीन बजे बड़ा मंडी कौन से समीचर की की मंगल की नहीं हो पाएगा चलो ठीक है को यह आपको सब तमाम वीडियो मेरे इस पर मिल जाएंगे देखे किनी आप लोग ने वीडियो मेर देखते ने वीडियो यह चाचा जो है मास्टर माइंड है आगे आप बोलो में मास्टर माइंड है लाइक करके आख लो पच्छी आथ हो यह कंब में सुमार बोलो चलो ठीक है असलम वालेकूम रहमत लाहिव वबरकातो तो कैसे हैं आप सब अबीद करता हूं कि आप सब खेरियत से होंगे एक नए व्लोग में मैं आप सब करता हूं मेरे प्यारे बाई और बहनों आज किस ब्लॉग के अंदर में आप लोग को आज मेश रीफ का जो बक्रम अंडी में को अब तो मेरे प्यारे भाई और भेनों अभी इंशाल्लावी बस मैं यहाँ से निकलूँगा मैं आप लोगो बस मेरे जो बक्रा तुमे दिखाना जा रहा था मैशालला है पांच बाक्रा बक्रिया हैं और इंशाल्ला और भाणे के मुड्में हूं शाल्ला बड़ी जगा ए इंशालोह वहँगों को रखा जाएगा खिर आज कि इस ब्लॉक दर मेरी पयाँ वहए रवान वह निकले के कैसा क्या मारकेट कैसा क्या मनजर हो doğru हैं और इंशा चाले आपकी को दिखाएंगे अभी बसUSE को निकालते हैं और उसके बाद आप लोग को लेके चलते हैं यहां से बक्रमंडी जैसे आप लोग को बता है माशालला 17 जून को इदुल अधा होने वाला है माशालला और यह आप लोग देख सकते हैं मेरा तूफान है माशालला और माशालला बोलना ना भूले माशालला मेरे ब लेके चलेंगे और दिखाएंगे, आजा, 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 तो मेरे प्यारे बाई और भेहनों, स्कूटी को हमने यहां पर यहीं पर हमारी कार भी माशारलहर पर करती है तो अभी इंशाला भी यहां से अभी निखलेंगे और बकरह मंधू प्रती को बताया कैसा क्या मन्जर गवाнопर और अप्रती के अंदर करोम鍵 में बताने वाला और इंडिया का सबसे बड़ा जो एक्सपोर्ट अजमेर से होता है बक्रो का और वन अफ दा बिगेस्ट सबसे बड़ा मार्केट है बक्रो का अजमेर के अंदर और अजमेर के अंदर और अजमेर के बक्रे माशालला बहुत ही ज्यादा फेमास है करा में हुदूर गरीव नावस का बक्रे भी आने वाले दिनों में मेरे प्यारे य को दिखाने वाला हूं कि सबसे बड़ी मंडी लगती है इंडिया के अंदर वह देवनार के लगती है और बहुत ही फेमस है वह की मंडी में आप लोग को लेगे जाओंगा वहां का भी इंशालला व्लॉग बनाएंगे तो अगर आप लोग ने चैनल कभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, ताकि आप लोग को आने वाले दिनों में मेरे जितने भी व्लॉक्स हैं, इंशाला वो आप तक सब तक सबसे पहले पहुचे, बेल नौटिफिकेशन को अन करना न भूले, कहाईए, चलते हैं अभी, कैसा क्या मंदर रहेगा, इंशाला आप लोग को दिखाएंगे, तो मेरे प्यारे भाई और वेहनों, अभी हम लोग निकल चुके हैं, वैसे तो मेरा प्लान था स्कूटी से जाने के लिए, बट फिर गर्मी इतनी जबर्दस्त हो रही है, तो सोचा चलो कार निकाल लेते हैं, कार मेर जाते हैं, और ये भी सोचा फिर चलो, अगर कोई एक बकरा मिल भी जाता है, कुरबानी के लिए, तो इंशाला वो भी ले ल प्लान चल रहा था, इसलिए पूरा रास्ते को डाइवर्ट कर दिया, जैसे आप लोग देख सकते हैं, ये अंदर के जो रास्ते हैं, वहां से अभी रास्ता डाइवर्ट हो चुका है, और वैसे तो प्लान था कि थोड़ा सा जल्दी पहुचू, पांच साड़े पांच त और क्या क्या लॉट आएवाए, कहां कहा से आएवाए और बेसिक इंफोर्मेशन जो है, जैसे मैं आप लोग को देना चाहूंगा, मेरे ब्लॉग के जरी वह मैं आप लोग को दूंगा, जब तक आप लोग थोड़ा सा सिट बैक, रिलाक्स, इंजोई करें इस ब्लॉग को और पहुचते हैं अभी थोड़ी देर में इंशाला, चलते हैं, देखिए आप लोग ये चंदवर्दाई नगर से होते हुए हम लोग अभी जा रहे हैं, और ये ये वाली जो कॉलिन ही है, ज्यादा पुरानी कॉलिन ही है, नई कॉलिन ही कटी वी है, और ये इसको चंदव ही रिस्की, बहुत ही डेंजरस है, बढ़ हम लोग तो क्या एक आदत सी हो गई है, और फिर भी मैं ज्यादा रिस्क लेता नहीं, फिर भी काफी टाइम से एक साल होने जा रहा है, माशाला, व्लॉगिंग करते हैं, तो एक थोड़ी सी हैंड आई कॉर्डिनेशन, जिसे बो देखने के लिए जा रहे हैं, और कैसे क्या मंदर रहेगा, इंशालला, वहां जाके आप लोग को बताएंगे, यह आप लोग देख सकते हैं, अम्मा, बक्रा मंडी केता है, अब बक्रा मंडी, आगे, आप बक्रे का लेके जा रहे हो, बक्रा मंडी लेके जा रहे हो क्या, अच्छा चराने जा रहे हो चलो ठीक है यह आप लोग देख सकते हैं यहाप यह चरानी के लिए लेके जा रही है बक्रों को और अभी बक्रा मंडी तो यहीं दिख गई थोड़ी बहुत छोटी सी मंडी अभी इंशाल्लाव आजा के आप लोग को मंडी पूरी दिखाएंगे तो अल्मोस्ट हम लोग पहुच गए हैं मेरे प्यारे भाई और बैनों लगबक मैं बोल सकता हूं कि अल्मोस्ट एक किलोमीटर का और फासला होगा बक्रा मंडी अजमेर पहुचने के लिए और अभी जैसे आप लोग देख सकते हैं बादल कितने जबर्दस तूपर दिख दिन पर आएं जब आज बारिश होने वाली है और शायद बुन्दाबांदी भी शुरू होने वाली अभी थोड़ी देर में तो आहीं चलते हैं कैसा क्या मंदर है यह आप लोग देख सकते हैं यहां से बकरा मंडी जो है शुरू हो जाती है और तमाम यह जितिवी लोडिं देखते हैं बक्रमंडी वैसे इस साइड यहां पर है और यहां से भी रास्ता जाता है तो अभी चलते हैं अंदर कहीं गाड़ी को पार्क कर लेते हैं पहले तो और इसके बाद फिर इंशालला कंटीनु करते हैं इस ब्लॉग को यह रहा सबसे पहला बक्रा जो हमें दिखा है यह पूरे बक्रमंडी के अंदर के पहला लॉट जो है बिस्मिल्ला करते हैं तो मेरे प्यारे भाई और बहनों गाड़ी को हमने कर दी पार्क और सोलो जिसे बोलते ना सोलो ट्रैवलर सोलो बक्रे देखने भी मैं खुछ जा रहा अकेले वैसे तो हमारे भाई जितने भी ज कमेंड किया उन्होंने सजिस्ट किया कि आप एक व्लॉग बनाओ बक्रमंडी के ऊपर काफी ट्रेंडिंग में चल रहा है तो इसलिए मैंने सोचा मैं आप लोग को यहां पर ले कर आऊंगा और दिखाऊंगा कैसा क्या मंदर है हम लोगों ने वहां पर गाड़ी तो कर दी यह पार्क और फिर अभी अहां से अभी इंशालला यहां पर बक्रमंडी पूरा का पूरा यहां शुरू हो जाता है और वाइस आप यह देखो वीडियो में तो सब आना चाहते हैं और काफी लोग इंट्रेस्टेड रहते हैं वीडियो को कोई देखते किसी को वीडियो बन मिल खाते कैसा क्या मंदर और मेरे को शीप तुमबे आरे भाई भाई करकें क्योंफें। और माशालला मेरी खुशनसीबी भाई यहां पर मुझे मिल गए माशालला भाई लिये कुछ आपने बखरा लेने के निये अच्छा अब इनकी मर्दी और अपने इस अपने ख़ाईश कॉंसा पक्रा फसंद आया भाई आपको एक और थालीज ने अब हुआै परं नरा की माशाल हे इस नियुक्ष था का है बहुत दबर्दस लग रहा है बट भाई थोड़ा सा अच्छा है मारवाडी अरे क्या वाद है लोग तो पले वे पतना है वाले पतना है वाईट कलगा मुझे पारिश हो जाएगी फिर रेट वैसे ही कम हो जाएगी चलो भाई मिलते हैं पिर इंचा-लला दुआ मैंने आप लोग को एक यहां पर दिखाया कि कैसा क्या मंदर माशालला बहुत प्यारा दिख रहा है और भाई साब कैसे कौन सा सोचते कितने मांग रहे है उसका है चालीज अदार सही है यार वैसे तो कितना असी किलो के आसपास का लग रहे है असी किलो है ना यह भी माशाल्ला माशाल्ला क्या नाम है भाई आपका स्लाम अलेकुम और भाई कैसे कैसे मंडी कैसे मंडी अपकी यहां पर जबरदस भाव भी दीजने पहले हैं अरे माशाल्ला सिर्फ 25 जार में दिखाओ दिखाओ दात दिखाओ यही बकर अगर मुंबई में लेने जाओ तो 40 45 से कम तो मिलेगा भी नहीं मैंने देखा काफी मुंबई के काफी लोग आते हैं यहां पे लेने के लिए आप कहां से अच्छा आप भी यहां बेचने आयो लेके आयो अच्छा आपको अधेपुर से यहां लेने आयो मैं तो यहीं का हूँ अजमेर का हूँ माशाला हमें तो यहां पर हुदूर गरीबनास के चैर में हमें सब मिल जाता है माशाला सब्सक्राइब कर लो और मौम्मद चिष्टी व्लॉग्स माशाला माशाला कहा से आये बाई कायर से यहीं के अब में भी अपन एजमेर के ही है चलो क्या मांग रहे हैं क्या मांग रहें कि इतने में लिया पंद्रा में खेचते इसको थोड़ा सा तो आ जाता पंद्रा में भी चलो मैं भी इंशाल्ला लेने की कोशिश कर रहा हूं मैं भी खुद लेके जाओंगा इंशाल्ला मौम्मद चिष्टी व्लॉग्स तो देखिए माशाल्ला अभी तो हम लोगों ने ज माश अल्ला दिकाना अजजर दिकवार थोड़ा तोड़ा खड़ा करके माशला ये तो पुरा बड़ारी बकरा लग जलार है माशालल्ला ब्हुत-बहुत-वहारी भाझार ये तो माश-थय क्या मांग रही हौत-ट्यों-वशाल्लledge देटीज तो है भाई। मेरे घर में भी पाच्छे बक्रे पड़े वे इंशालला हम भी तयार करेंगे ऐसे बक्रे माशालला क्या बक्रे जबर्दस्त तो अगर आपसे कोई राप्ता करना चाहे एकाद दो दिन के अंदर अजमेर में तो आपका नंबर बता दो और निगोशिय में इसका रेट निगोशिय में कम ज्यादा होगा क्या मांगा आपने लाग रुपे तो यह आप लोग देख सकते मेरे प्यारे भाई और बैनों डेल लाग रुपे बांगे अरे क्या वात है सुभान अल्ला यह तो क्या वात है हाइट क्या जबर्दस हाइट है क्या कितनी हाइट है इसकी 43 43 43 लग रही माशालला अंडूल बक्रा है अंडूल है यह तो 120 किलो के आसपास का लग रहा है रहा है सो 120 कितना किलो है 120 120 का बाइस ही लग रहा है तोला है की नी तोला है इसको आप ने तो नहीं आयं है हमारे बास कोड़ा तो रखते ही निए जय मिण माशालला क्या माग रहे हैं इसका है साट अधर क्या बात कर रहे हैं क्या बात है अच्छा वीडियो के लिए चलो आप बता दो यह यह बता दो किसका बक्रा है किसका बक्रा किसका आई है माशारा नहीं बडे दबर्दस माशाल ला यह बहुत भारी बक्रा ये वाला भी यह बना अभी आटा पड़ गया दा नुकसान फ़केक नुकसान हो गया इसके मैं कोई बात नहीं किसी को नुकसान योगा सब को Gü compost पाँगा यह काम ही ऐसी चीज है सुभान अल्ला यह देखिए माशालला मेरे प्यारे भाई और बेनों कितना जबरदस यह बकरा माशालला हाइट में भी और चोडाई में भी पता नहीं आप लोग को कैमरा में आप लोग को दिख रहा है कि नहीं यह 12000 का दे रहे हो माशालला कौँसी नसल है यह शिळोई कोई से लेना चाहिए यह आकर तो नंबर बता दो 9094259 ठीक है 12000 वाल भी बकरा है आप लोग देख सकते हैं मेरे प्यारे बाई और बैनों अभी जस्ट हम लोग एंटर वे यह और इतने जबरदस जबरदस बख्रें यहां पर आप कि होगा कि फाच होगा कि पाच इसार माशआलह यह बठीया-बठीया की लौका है वह बहुत जबर्दस मासालला कि माशआला थाल गयुक्त सेऴसिया सुबहान बादे बमश ऑनला कि माशआला माश औला माशआलनी नहीं और यह फैसेड़ stinks अब वीडियो के आभ आ बखरे बेचोंगे बखरे बेचना है अभी इस्फ यह दो नहीं बेचना है ना यह हमारे भाई है इनको अभी कभी बिस्मिल्ला गरो भाई आप बताओ कितने में लेना है आप नमबर डालूगा मेरा चैनल पे बहुत लोग आएंगे मैं बोलूगा सब को आपके बास आने के लिए यह नहीं नहीं कमी तो नहीं माशाला सुभान अलाह देदो भाई के इनको भी खुश करो आप भी खुश होने चाहिए यह बेशक बेशक बेशक्शंटर करने वाला मोपत सारी काम होंगे माशालला है अब और थोड़ा सा देखता भाई जाके लेलो भाई माशालला बहुत बहुत जबर्दस बक्रे माशालला है मोहमद आप अपना नंबर बता दो लाओ बता इसमें आप लोग को अगर ऐसे बड़े बड़े बक्रे लेने हैं तो इनसे आके लिए ना भाई को देदो भाई पैतीस पांसो में बिस्मिल्ला कर दो यूट्यूब को लो तो आईए मेरे प्यारे बाई और बेनों और चलते आगे क्योंकि हम मैं भी पहले मैं अजमेर कई हूँ हम लोग तो आते रहते हैं यहां बक्रा मंडी हम लोग देखते रहते हैं तो मैंने अमेशा नोटिस किया जब जब बारिश का टाइम हो जाता है रेत अपने आप 4-5,000 रुपे कम से कम गिर जाते हैं बड़ी आ बड़ी आप अब बाई कैसा है क्या नाम है आपका खदीर भाई स्लाम अलेकुम अलेकुम कहां से लाए बक्रे रही हैं उत्रुड़ा कि दर है यह कि शंगड के पास में क्या मांग रहे उसका इसका नब्बे हजार जादा बोल रहा है यार दोनों के नबबे कम ज्यादे में हो जाएगा चलो इंशालला दिखा देंगे चैनल पर आप लोग का यह जो बखरे भी इंशालला क्या ना मैं आपका खदीर भाई के पास आके ले ले ना यहां से बखरे चलो भाई मैं जो ऐसे लग रहा है कि आपे मुझे आगे नहीं बढ़ने देंगे और मुझे भाई मुझे ना बखरों का इसे बला रहे हो इना वश्याँ अब हमावल बोध थेज हैं घर को या चल रहा है कोई मेरे वीडियो में देखे कि मांदी के अंदर स्टार्टिंग चैनल यह जार आप पर शींतर वां पर यह जैसा माहूल होता है आपके बखरां आपका लियाकत भाई मेरा नाम मुहम्मद चिष्टी है आप लोग देख सकते हैं यूट्यूब के अपर बढ़ा है इसलाम आएंगे इसलाम और एकाद दो दिन में मुझे लगनी रहा कि मुझे आगे बढ़ने देने वाले हर एक कदम के उपर यहां पर मुझे पकड़े थे माशला और वाई कैसे खेरियत चलिए आगे चलते हैं आप लोग को दिखाते हैं कैसा क्या मंदर है बक्रमंडी का और काफी बड़ा बक्रमंडी है यह मेरे प्यारे और बहुत ही बड़ा बक्रमंडी है और यहां पर तमाम जित्ते भी लोगे ज्यादा तर चारे की उनके जो बक्रे वो व्लॉग में आए तमाम लोगों के बक्रे माशला और यह आप लोग को और भी बक्रे दिखाते थे हाँ बाई बताओ हाइट कम है इसकी थोड़ी कितना लास्ट कितना मांग रहे असका चलो ठीके किसी को और ना कितना इकाठ दो इन प्रसे आते दूतीं में और कितना मांग रहे हैश्का है उदर ही है चलो देखते है सोज़ जाकर देखते सोज़त का अब है इंशाला आप लोग को दिखाएंगे हाँ वो बताओ रिक एसा एक बखरा ऐसा बखरा बता हो मंडी के अंदर का सबसे हाई-फाई वाला बखरा सबसे जबर्दस बखरा सबसे महंगा बखरा हो सबसे महेंगा आजमेर के अंदर का सब से महेंगा बकरہ अरे मज़ाग नहीं बाई चैनल के उपर लोग देख रहे हैं गलत इंफॉर्मेशन मेरे चैनल पर मैं कभी गलत इंफॉर्मेशन देता नहीं जो है ताकि अगर कोई आए तो बराबर वाला इंफॉर्मेशन लेके जाए आए अच्छी है वेज़ेस की सब्सक्राइब लाओ दिखाओ खड़ा दरो उसको सोजद का यह तो प्योर तो नहीं है और गुलाव गुलाव सोजद का तो क्या गुलावी रहता है यह देखो मेरे भी रखे वे गर के अंदर सोजद के पिंक एकदम गुलावी कान के रहते हैं कि सब अंडुले क्या मांग रहे हैं इसका तीस तीस थार पट्टी मतलब दो एक अचा अगर यह 4 पाइब एक बीस में सही है यार माशालला ज्यादा नहीं वाग रहे हो सब्सक्राइब कि वह बलाए अगर को यह लेने आया है किसी का बजेट कंभी होता है कि किसी कसी कंऊ ज्यादा भी होता है कि अगर अगर बजेट में आ जाता है तो बिसमिल्ला कर देना अललश देने वाला बरकत देगा में हुच्छरी नवास का सदके में है ili muzir द॥He vasarch इन में चलते मेर पर यह यह पी तो चोटे-चोटे बच्चे इस आप लहाद लेख सकते हैं माशालों यह बढ़ी बड़ा लग रहा है यह क्या मांगरे हैं गजाओंगा लाओ ले जाओंगा टोड़्य आप बचेगा जो बचेगा जो बाट रहा हुआ अपको और बरकत दे माशला और बरकत दे रोजी के अंदर आपके चलिए माशला और अभी वैसे यह बता अभी सबसे हाई-फाई वाला बताओ सबसे महेंगा जो चल रहा है मार्केट में ऐसा तो एक बकराया होगा कि यहां अरे यार यह बकराया है नहीं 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 वह और इससे भी बड़े बड़े बकरे देखें मैंने अच्छा सोजत के हो तो कौन सा यह बकरा बक्री है चारो बक्रे वाशाला कान देखो इसके ऌतार आए प्योर फ्योर डेल चांब्स के चारोगा यह साठ अजार के भी चारो ज्यादाध मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं देखना और भी मेरे काफी सारे और अलग अलग वीडियो जालता हूं देखना आप लोग शेयर करना सबको और भाई छोटू क्या करने आयो बकरा बकरी बेचने आयो तो बच्छोटे कौन लेता है कुर्बानी के लिए दो दाथ तो अना चाहिए अच्छा बच्चे यह बच्चे बेच रहे हो बच्चे तो पुरे साल विखते है यार सनीचर और मंगल की मंडी लगती है अज मेर की ज सनीचर की जो मंडी वह बड़ी वाली मंडी लगती माशालिय और अभी जो मंडी है यह कितने दिन खर चलने वाली है कि अचलने के बोल्बपर चलती है मोहमद चिश्टी अजमेर अजमेर नाफ न वह अपन तो फुरारी कि मिलब नमाद के शेर से हम लूग है वाई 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 कैसे वह खिएरियत और सुनाओ बंक्रेली नहीं है और आजम बहलां यह अच आईए माँई चाहिंग यह और सुनाओ दिखाते हम भी दिखायए बंक्रेली प्र भाई और मेरे चैनल से आपके पास और भी आप सब्सक्राइबर आ जाए तो कितने मेंदो गए मेरे चैनल से आपके पास लोग आए तो कितना डिसकाउंट दो गें लोगों को अजार उपे अजार उपे तो ऐसी दो अजार भाई को ही देदे अपी खड़े पे मेरे से क्या मतलब हुआ फिर अजार तो आप ऐसे ही दे देए कि इनको फ्रूटे बच्छे गोए अजार उपे मेरे लिए 5,000 कम करोंगे कि अगर कोई अरे यह खारा बैक को नहीं हो पाएंगा चलो ठीक है क्या नाम है आपका मनौर भाई चलो भाई अल्लापिस मिलते हैं फिर इंशालला माशालला काफी सारे मंडी में तो काफी सारे बक्रे आएं यह टाइम और माशालला भी तो 17 तारिक में अभी काफी दिन है हफ्ता वर के आसपास का दिन है अभी 17 तारिक में अभी अल्मोस्ट आज 11 तारिक हो गई और अभी 7-6-7 दिन में माशालला भी बक्रा ही दो जाएगी तो माशालला मैं तो यह एक्सपेक्ट करता हूँ कि सारे जितने भी अभी मेरे मेरी नहीं दिखाए में स्टार्टिंग में तो मुझे पता है कि वो भकरे बिक्रा पालने में कितना मेहनत लगती है क्या माइन चल भेगी अभी तक का सबसे बेस्ट बग्रा कौन से लगा है आप लोग कमेंट में नीचे लिखिए माशाला जबर्दस लग रहा है हां अच्छा बढ़िया है कितना 70 80 किलो है माशाला सीना भी बड़ा जबर्दस हो रहा है माशाला माशाला अलागी मौबत है यह बग्रों से माशाला सुन्नत इबराहिम ही है यह तो जो आपन निभार है तमाम आलम इंसानियत में जितने भी मुस्लिम लोग सब निभार है माशाला बच्चा बच्चा भी यहां पर देख रहे हैं मेरा चैनल का नाम मुहम्मद चिश्टी व्लोग डाल देना उस पर आ जाएगा जी बाई अच्छा लागा मिलके वाई माशारला कही है आगे बढ़ते मेरे प्यारे भाई और बैनो और इंशाल्ला आने वाले एकाद दो दिन में मुंबई जाने से पहले जैसे मैं आप लोग को बताया मुंबई में जाके देवनार का जो मंडी वहां पर में आप लोग को दिखाने वाला उससे पहले अगर इंशालला अगर हो पाएगा एक आद दो दिन में वापिस से माऊंगा आप लोग को दिखाऊंगा कैसा क्या मनजर जी भाई मुहमअच चिश्टी व्लॉग सब कुर्बानी के दिखा रहें अभी तो आईए मेरे प्यारे और बेहने दिखाते हैं और कैसे क्या बकरा है वैं अच्छे हाइट में क्या मांग रहें वाइज इसका है है शाई लगा दो हैर क्या लगेगा लास्ट- क्या लगेगा कप्साइं 25 फंदरा दूंगा 15 15 15 नहीं होगा मैं घुट मैं खुद के लिए बक्रे लेने आया हूं मैं खुद जाओंगा मेरे फुद के लिए एक बक्रा तो अभी लेकर जाओंगा फिर पल्सु आएंगे और रिक और देखेंगे इंशाललह मुहम्मद चिष्टी व्लॉब क्या ना में आपका सिकंदर भाई क्या वात है सिकंदर भाई पिरोज भाई असलाम अलेकुम यहां पर बहुत इनने वाना कोई नहीं है 15,000 रूपे का एक बक्रा मिल रहा है और यहां पर बखरे वालों के आशु आ रहे हैं और देखो यहां पर मावल बहुत ख्राब हो चुका है और देखो बबभभई के अंदर बरसात आ रही है अभी अगर किसी को कम से कम कम से कम में किसी को बखरा लेना हो कितने का कितने तक का आएगा 12 तक का आजाएगा 12,000 का दिखाओ आप तो एक काम करो हां का वाला सबसे सबसे अच्छा आपका नंबर बताओ पहले तो मोबाइल नंबर आ तो लोग आपके बास आएंगे ले ने कि ये । मेरे प्यारे भाई और वैनों अगर आप लोग का कम बजेट है कम से कम के अंदर 12,000 कम से कम में मिल जाएगा तो ये बखल अभी किने 28,000 मांच रहे हो दो दाटे जोघरे माशाललब बारे 20,000 में मिल रहे है 415 00 on 10,000 कि मैं घंड लगा के पास आके ले लेना अगर में लेके जाओ तो दे रहे हो अब दस अजार में चालिए ठीक है देखेंगे अभी थोड़ी देर मैं आऊँगा वापिस और देखोंगा देखोंगा देंगे की निए हम लाइब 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 मौमध चिश्टी व्लोग्स पर आजाएगा देखेंगे यह यह वीडियो भाई आज आज शाम तक मौममध चिश्टी व्लोग्स मुहम्माद चिष्टी बोलते ही आपको सबसे पहले उपर आ जाएगा और बेल नोटिफिकेशन को अन कर लेना या आपको सब तमाम वीडियो मेरे इस पर मिल जाएगा आज मेर के यह देखो आज मेर के यह ठीक है बाई चलो फिर मिलते हैं बाई कि अरे क्या बात है रफिक साहब और वालेकुमस्सलाम और यह रफिक मिया के माशालला बच्चे बहुत प्यारे प्यारे बच्चे माशालला और वाई कैसे कैसे वाई कि देखे कि नहीं आप लोग ने वीडियो मेरे देखते नो वीडियो तो आप लोग भी आ जाओगे वीडियो में और देखें भाई भी बक्रे देखें अच्छा बच्चों के लिए चलो ठीक है मिलते वाई है ना अला आपिस बाई है चलते मेरे प्यारे वाई और वहनों कैसा क्या मंजर अभी बक्रमंडी के अंदर का वह आप को दिखाएंगे बादे अब आप बढ़ा है तो अर्थ किसमें बचा है अचा और सबसे ज्यादा पूंचा बेचा है और सबसे ज्यादा यह निया पगाता एक तो एक या बात है क्या बात है मास्टर माइंड आ जाओ यार घर से भाग का है बक्रे बेचने के लिए महममध चिष्टी व्लोग्स ठीक है बाई चलो चलो माशाला फटीस पचीस एक एक का पचीस पचीस आप लोग देख सकते माशाला एक एक बकरे का पचीस हजार बहुत ही अच्छे रेट में ये निकी ये लोग 50-50 जार बोल रहें फिर बैठके मौल भाव तोड भाव कर रहें डारेक्ट एक रेट लगा पच्चीस से एक दो हजार रुपे कम कर लिया चलता है कम चीबती के तो ऐसे भी बक्रे आते ही है कम से कम अगर आपको कोई अच्छा सा भरावा एक बक्रा देखना है ये कितना मांग रहा है इसका हाँ के पुरिकंडी का ने एक एक का माशालला देख सकते हैं इसका माशालला बड़ा ही जबर्दस थी बक्रा 27,000 के अंदर और भी थोड़ा बहुत आप लोग बार्गेनिंग करेंगे तो कंग जादा और करते हैं चलो ठीक है आजाना आपका दीपक भाई के पास आजाना इदर बक्रा मंडी के अंदर लाइक कर कि आएगे लोगों के बड़ान बता वाई किया ना में अपका हनुमान हमान किते बगरे बेचे अभी तक रहाज आज अचा और सबसे कम वाला बक्रा कितने में बेचा तक अरवाहा सब से कम और सबसे हाई वाला बकरा कितने में बेचा इस एस लिए महां मुहमत चिश्टी व्लॉग्स कि यह चलते तो मेरे पैरे भाई और बेनो मैं इस ब्लॉग को इस पार्ट को यहां पे खतम करूंगा इंशाला नेक्स्ट पार्ट मैं आप लोग को दिखाऊंगा अभी कंटिनी करूंगा मैं यहीं से वापस कंटिनी करूंगा वीडियो थोड़ा लंबा ना बन जाए ताके इसलिए मैं बनाने वाला पार्ट वण में यहुला ना बने रहे हैं ए ए मैरे प्लम लहाट उबहा लाख सफ्काइब कर लह सब्सक्राइब कर लें तो लायक काँ मिएर करना ना भूले को और निख सब्सक्राइबर seven रिए तो बह बसफ बने रहें डिकन यूलायं